देखो अब क्वेश्चन क्या है, डिजिट्स ये हैं 1 2 3 5 6 7, डिजिट वही है। अब हमें 5 डिजिट्स ऑड नंबर्स बनाना है और रिपीटिशन अलाउ नहीं है। अब हमें 5 डिजिट का ऑड नंबर चाहिए, तो क्या कह रहा है, how many 5 digit odd numbers are possible. मतलब ऑड नंबर बनाने हैं वो भी 5 डिजिट के, तो वो कितने होंगे अगर रिपीटिशन अलाउ नहीं है तब। देखो ध्यान दो, 5 डिजिट का हमें ऑड नंबर चाहिए, है ना, how many 5 digits odd number. देखो 5 डिजिट का नंबर चाहिए तो सबसे पहले हम यहां पर देखो 5 स्पेस बनाएंगे, 1 2 3 4 5, देखो 5 स्पेस बनाएंगे। अच्छा हमको नंबर चाहिए ऑड, तो कोई भी नंबर ऑड तब होगा जब उसका लास्ट प्लेस ऑड होगा, बाकी उसे मतलब नहीं। तो लास्ट जो प्लेस है, अब देखो पहले लास्ट प्लेस को भरेंगे, ध्यान देना। तो देखो ऑड नंबर क्या क्या है, 1 है, 3 है, 5 है, 7। देखो ये हमारे पास ऑड नंबर है। अब इन चारों में से कोई एक लास्ट पे आएगा तो इसके हो जाएंगे 4 वेज, क्योंकि पूरे नंबर को ऑड करना है, पूरे नंबर को ऑड करना है, इसका मतलब लास्ट प्लेस ऑड होना चाहिए। 5 डिजिट नंबर चाहिए, तभी देखो हमने यहाँ पर 5 स्पेस बनाए हैं इसलिए, ठीक है। तो अब इसको भरने के 4 वेज, अब क्या हुआ, इन चारों में से कोई एक आपने रख दिया, तो अब इन चारों में से रख दिया तो नंबर कितने बचे, 5। अब 5 में से कोई एक यहाँ आएगा, 5 वेज, फिर नंबर बचेंगे 4, तो 4 वेज, फिर बचेंगे 3 और फिर बचेंगे 2 वेज। ध्यान दो, तो पहले लास्ट प्लेस को भरेंगे। लास्ट प्लेस क्या करना है बोलो, ऑड, तो इसलिए ऑड नंबर क्या है ये, इन चारों में से कोई एक आएगा तो 4 वेज। अब एक नंबर कम हो गया, नंबर कितने बचे 5, तो इसको फिल करने के 5 वेज, फिर इसके 4, फिर इसके 3, फिर इसके 2। तो देखो टोटल नंबर कितने हो गए, 5 into four into three into two into four, है ना। तो ये हमारे क्वेश्चन का आ जाएगा फाइनली आंसर, जो भी होगा मल्टीप्लाई करके देख लेंगे, ठीक है। तो 5 digit odd numbers repetition allow नहीं है, यहां पर ध्यान देना। अच्छा मान लो अगर मैं सवाल यही रखूं और रिपीटिशन अलाउ कर दूं, है ना, मान लो मैं क्वेश्चन यही रखूं और रिपीटिशन को अलाउ कर दूं, तो अगर मैं रिपीटिशन को अलाउ कर दूंगा तो देखो क्या होगा, फिर वही 5 प्लेसेस बना लो, 5 प्लेसेस बना लो सबसे पहले। अब ऑड नंबर चाहिए तो इसको भरने के 4 तरीके ही हो गए, इसको भरने के 4 वेज ही हो गए।
अब क्या हुआ देखो, रिपीटेशन अलाउ है तो मतलब नंबर कम नहीं होंगे। अब देखो नंबर कितने थे, छः, तो इसको भरने के चार तरीके, क्योंकि ऑड में से ही कोई एक यहाँ रखना है क्योंकि नंबर ऑड चाहिए, लेकिन नंबर कम नहीं है, तो इसको भरने के सिक्स वेज, इसके भी सिक्स वेज, इसके भी सिक्स वेज और इसके भी सिक्स वेज, तो हमारा आंसर हो गया six into six into six into six into four, है ना। देखो हर जगह हम प्रिंसिपल ऑफ मल्टीप्लिकेशन लगा रहे हैं। इस काम को करने के छः तरीके, इसके छः तरीके, छः तरीके, छः तरीके, चार तरीके, तो सारे कामों को करना है, उन सबको क्या कर रहे हैं, मल्टीप्लाई। हर जगह हम प्रिंसिपल ऑफ मल्टीप्लिकेशन लगा रहे हैं, तो इससे हमें क्वेश्चन का फाइनल आंसर मिल जाएगा। ध्यान दो, तो रिपीटिशन अगर अलाउ है तो इसको भरने के चार तरीके हैं, ठीक है। अब इसको भरने के छः ही तरीके हैं, फिर छः, फिर छः, फिर छः, तो उन सबको हमने फाइनली कर दिया मल्टीप्लाई, तो ये हमें अपने क्वेश्चन का मिल गया फाइनल आंसर अगर रिपीटेशन अलाउ है, ठीक है। तो अब देखो यहाँ पर हम अभी बहुत सारे क्वेश्चन करेंगे धीरे धीरे करके, तो ये मैं समझा रहा हूँ क्वेश्चन को कैसे हमें करना है, और ये अगर हम लॉजिक सीख गए तो क्वेश्चन यहाँ पर बहुत आसान है। फिर लिखो जरा बच्चों ध्यान से इसको पहले।